Khesari Lal Yadav का एक Video Viral हो रहा है, जिसमें खेसारी एक टीचर के साथ बैठे हुए हैं और खेसारी कहते हैं कि हम अपने जीवन में तो नहीं पढ़ पाए, लेकिन हमारा बस यही सपना है कि हमारे ज़िले के, हमारे राज्य के जितने भी बच्चे हैं, वो काफ़ी अच्छे से पढ़ें, उनको अच्छी शिक्षा मिले। खेसारी कहते हैं कि जितने भी गरीब बच्चे हैं जिनको पैसे के अभाव में शिक्षा से वंचित रहना पड़ता है, वैसे बच्चों के लिए हम हर कदम पर तैयार हैं। खेसारी उस टीचर को कहते हैं कि आपके पास जितने भी गरीब बच्चे आते हैं, जिनके पास रहने के लिए घर नहीं है, खाने के लिए पैसे नहीं हैं, ताकि वह बाहर रहकर अच्छी शिक्षा ग्रहण कर सके, वैसे बच्चों को आप अपने पास रखिए, पढ़ाइए, उनको खिलाइए, उनके रहने खाने और कपड़ा का हर चीज़ का खर्च उठाइए। इसके लिए आप बेधड़क हमको कॉल कीजिए और इसके लिए जितना पैसा लगेगा हम आपको देंगे। खेसारी यही नहीं रुकते हैं, वो टीचर बताता है कि अभी जो अपना कोचिंग, अपना जो ट्रेनिंग सेंटर चलाता है, वो सरकारी कॉलेज में चलाता है, उसके पास अपना कोई ठिकाना नहीं है। तो खेसारी कहते हैं कि इसकी चिंता आप बिल्कुल मत कीजिए, आप कहीं भी ज़मीन देखिए जो थोड़ा सा सस्ता हो, आप पाँच कट्ठा ज़मीन देखिए और हमें बताइए, हम उस ज़मीन को आपके नाम पर खरीद देंगे। हम वहाँ पर पाँच तल्ला बिल्डिंग बनाएंगे जो हॉस्टल बनेगा और वहाँ पे बच्चों को रहने खाने हर चीज़ का खर्चा हम खुद उठाएंगे। अब एक तरफ जहाँ पवन सिंह का Video Viral हो रहा है कि वो अपने फ़ैन का मोबाइल तोड़ रहे हैं, तो दूसरी तरफ खेसारी की लगातार ऐसी ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं जिसको देखकर आप कहेंगे वाह खेसारी। हाल ही में खेसारी का एक Video Viral हुआ जहां पर वो महिलाओं में, बच्चों में पैसे बांट रहे थे। खेसारी अब बच्चों के शिक्षा के लिए जो उनकी जागरूकता दिख रही है, उनका जो प्रयास दिख रहा है, इसको देखकर आप कहेंगे कि स्टार तो ऐसा ही होना चाहिए। अब खेसारी कहाँ पर ट्रेनिंग स्कूल खोलने की बात कर रहे हैं, जो Video सामने आया है वो कहाँ का है, Video में और क्या-क्या बातें हो रही है, हर चीज़ के बारे में विस्तार से Video में आगे बात करेंगे। और उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। खेसारी लाल यादव लगातार अपनी फिल्मों की शूटिंग और अपनी फिल्म के प्रमोशन और होली के गानों में व्यस्त हैं। होली के गानों में तो उन्होंने जैसे गानों की झड़ी लगा दी है और इतनी व्यस्तता के बीच खेसारी अपने घर गए थे। जो उनका गांव में नया घर बन रहा है उसको देखने के लिए खेसारी लाल यादव अचानक से छपरा पहुंच गए थे। खेसारी लाल यादव अपने घर में होते हैं और उनसे मिलने के लिए एक टीचर जो बच्चों को फिजिकल ट्रेनिंग करवाते हैं, जो भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले लड़के हैं, जो आर्मी बिहार पुलिस में जाने की तैयारी करते हैं, उनको ये सर ट्रेनिंग देते हैं। और उनका जो ट्रेनिंग सेंटर है, जो ट्रेनिंग एकेडमी है, उसका नाम है सारण फिजिकल एकेडमी। सारण वही जिला है जहां से खेसारी संबंध संबंध रखते हैं। खेसारी का यह गृह जिला है। और जब सारण फिजिकल एकेडमी के टीचर खेसारी से मिलने उनके घर पहुंचते हैं तो खेसारी को बताया जाता है कि सर आपसे मिलना चाहते हैं, तो खेसारी उनको तुरंत बुलाते हैं। खेसारी बताते हैं कि वो आदमी खान सर टू है, हमें गर्व है कि हमारे ज़िले में भी कोई खान सर है। इसके बाद वो टीचर खेसारी को कहते हैं कि मेरा तो सपना था कि आपसे मिलूं, मुझे तो लगा ही नहीं था कि कभी आप हमारे बगल में ऐसे बैठकर बात भी कर पाएंगे। तो खेसारी कहते हैं कि हमारे लिए आप आदर्श है, आप हमारे लिए सर हैं और आपसे हमको मिलना था क्योंकि आप मेरे लिए मेरे से ज़्यादा आदरणीय हैं। और यह चीज़ केवल खेसारी के बातों तक ही नहीं रहती है। खेसारी आदर के नाम पर सिर्फ बड़ी बड़ी बातें नहीं करते हैं, बल्कि वहाँ पर बगल में बैठे जो उनका भतीजा वहाँ पर बगल में खड़ा होता है उसको दिखाकर खेसारी कहते हैं कि आप तो दूसरे बच्चों की ज़िंदगी बनाते हैं, सैकड़ों बच्चों की आप सरकारी नौकरी लगवा चुके हैं, तो मेरे घर में भी दस पंद्रह बच्चे हैं, आप उनका जीवन बनाइए।
Khesari अपने भतीजे को अपने पास बुलाकर बैठने के लिए कहते हैं। खेसारी का भतीजा वहाँ पर जाता है और बैठ जाता है। तो खेसारी तुरंत उसको डांटते हैं कि सर का पैर छुओ, यह गुरुजी हैं और गुरुजी का तो हम भी पैर छूते हैं, तुम क्यों नहीं छू रहे हो? खेसारी अपने भतीजे से टीचर का पैर छुआ कर ही मानते हैं। इसके बाद खेसारी कहते हैं कि मैं टीचरों की इज्जत करता हूं और खेसारी जो फिजिकल ट्रेनिंग वाले सर होते हैं उनसे वादा करते हैं कि आप जितना अच्छा काम कर रहे हैं, आप जैसे हमारे राज्य हमारे ज़िले का भविष्य सुधार रहे हैं, इस पुण्य के काम में हमको भी आप भागीदार बनाइए। जितने भी गरीब बच्चों का आप मुफ्त में खाना खिलाते हैं, उनको मुफ्त में शिक्षा देते हैं, हमको भी बताइए और इसके लिए हम पैसे भेजेंगे। भगवान की कृपा से हमारे पास पैसे की कमी नहीं है, तो हम यही चाहते हैं कि जो भी ज़रूरतमंद लोग हैं मैं उनकी सेवा करूं और मैं तो फिर मेहनत करके उतना पैसा कमा ही लूँगा। खेसारी कहते हैं कि आप ट्रेनिंग सेंटर के लिए ज़मीन खरीदिए, उसका भी पैसा मैं दूंगा। आप अपने नाम पर इसकी रजिस्ट्री करवा दीजिए, अपने नाम से एक बढ़िया सा ट्रेनिंग सेंटर खोल दीजिए और ज़मीन खरीदने से लेकर हॉस्टल बनवाने तक हर चीज़ के पैसे मैं दूंगा और आप काम करवाते जाइए। जितना भी पैसा लगता जाए आप मेरे से मांगिए, हम देते जाएंगे। और उसके बाद उस ट्रेनिंग सेंटर में जितने भी बच्चे आएंगे, जिन्हें मुफ्त में ट्रेनिंग कराया जाएगा, उनको मुफ्त में रहने सहने की सुविधा दी जाएगी, उसका खर्च भी हम उठाते रहेंगे। क्योंकि मैं तो नहीं पढ़ पाया, लेकिन मैं चाहता हूं कि कोई दूसरा शिक्षा से वंचित ना हो। और खेसारी के इसी रूप के कारण उनकी इतनी तारीफ हो रही है। बाकी आप खेसारी के लिए क्या सोचते हैं, कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।